नमस्कार दोस्तों स्वाकत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल डेली न्यूज रड़ा पर और दोस्तों बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है आईपिल 2020 को लेकर वर्ल्ड कप 2020 को लेकर और आईसीसी की मीटिंग को लेकर जहां पर आज आईसीसी की मीटिंग में वर्ल्ड कप 2020 को लेकर बड़ा डिसीजन लेना था कि इस बार 2020 में वर्ल्ड कप कराया जाए नहीं कराया जाए और आईपिल 2020 को लेकर क्या अपडेट है सा बिना आपका टाइम वेस्ट करते हुए बता देते हैं आपको कि आज की ICC की मीटिंग में जो वर्ल्ड कप 2020 पर फैसला लेना था उसको जुलाई तक के लिए पोस्पोर्ण कर दिया गया है जुलाई तक के लिए इस फैसले को टाल दिया गया है ICC अभी कुछ भी हडबडी में कोई भी डिसिजन नहीं लेना चाहती है वो अपने आपको थोड़ा सा और समय देना चाहती है ताकि अगर सिच्वेशन सही होती है तो T20 वर्ल कप का योजन समय पर कराया जा सके और ICC के इस डिसिजन से दोस्तों IPL 2020 के लिए जरूर थोड़ी बुरी खबर है क्योंकि अगर ICC आज T20 वर्ल कप को पोस्टमेंट की न्यूस को कंफर्म कर देता तो फिर यहाँ पर BCC जो है वो IPL 2020 के ओपर काम करना शुरू कर देता लेकिन ICC ने ऐसा नहीं किया और वो लगातार डिसिजन को टालते जा रहा है और डेट को आगे बढ़ बैठक होगी लेकिन जुलाई में एक बार फिर से इसकी बैठक होगी और फिर वहाँ पर डिसिजन लिया जाएगा करेंट सिचुएशन को देखते हुए और अगर वहाँ पर सिचुएशन ठीक होती है कोरोना के मामले कम होते हैं तो फिर यहाँ पर हमें T20 वर्ल कप ही 20 वर्ल कप है उसका फैसला जुलाई में होगा और आई पिल 2020 का भी फैसला जुलाई में होगा तो दोस्तों यह थी बड़ी अपडेट जो की निकल आ रही थी ICC की तरफ से उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी और अगर पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और क्रिकेट और आई पिल की हर अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें मारे चैनल को और बेल की गंटी को जरूर से दबालें धन्यवाद